और आयोध्या में तो राम मंदिर अभी बनने में समय है लेकिन यहाँ पर आपको राम मंदिर देखने को मिलेगा और इस मंदिर के अंदर आप करेंगे मादुर्गा के दर्शन तो आए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और देखिए से राम मर्यादव पुर्शत्रम शीराम का यह कटाउट भग्वान राम का यहाँ लगाया गया है और और देखिए इस समय हम पंडाल में आचुके हैं और आपको करार रहे हैं मादुर्गा के दर्शन तो आप मादुर्गा के दर्शन कर सकते हैं यहाँ पे बहुत अच्छा पंडाल बनाया गया है और देखिए इस पंडाल में इजहां की पूरी बनाई गई है भग्वान भुलेनात का शिवलिम भी यहाँ पर जस्थापित किया गया है बनाया गया है मादुर्गा अपने सही अन्य देवी देवताओं के साथ भक्तों को दर्शन दे रही है और आज से पट खुल गये हैं तो आई थोड़ा नजदीक चलते हैं और दिखाते हैं और भी यहाँ पर क्या कुछ नजारे हैं इसी एक साथ दिखिए दुस्तों यहाँ पर जो नौ देविया है उनकी यहाँ पर अस्थापना की गई है और नौ दिन यहाँ पर यहाँ माता के पुजन हो रहे हैं यहाँ दर्शन कर सकते हैं और अभी यहाँ पर काम चल रहा है तो यह हमापको दिखा रहे हैं शिवपूर में ही जो राम-ंदिर बनाया गया है उसके अंदर अमा दुर्गा हैं उनके सब्लक्राइब करें ओर्देखिए यहां पर जांकिया लगाई गई हैं जो की बहुत ही शांदार भोषूर्द लगें और माता का दूल candies के रूप है वह मनमोहक है और इस समय हम वाजूद है भोजू बीर में यहां पर देखे कि पंडाले कन्ना यह तरीके से बनाया जा रहा है और गुफा के अंदर माता के अस्थापिद दिया गया है मादूरगा की प्रतिमा को तो आई आपको अंदर ले चलते हैं दिखाएंगे और दर्शन कराएंगे मा की यहां पर गुफा बनाई गए एक और सुखिए हाला कि यह तो इसकी हैallen नहीं है के प्रतिमा युद्री अरशाथ है और दिख आए उड़ी और हैं और फ॥रं शिरे जह मातावाइश्ण देवी की जो तिन पिंडिया होती है उनको यहां पर रखा गया है उनके प्रतिमूर्ती यहां पर रखे गई है एक और देखें यहां पर मादूर्गा के और तारों को यहां पर रखाया गया है अलग तरहें कि मूर्ती यहां पर मादूर्गा की भी बैठाई तो लेका दीक है और अन्य जिप्डी देवता है इनको भी आपे रखा रहा है प्रसादी लेते रहे हैं देज़ेगा बैठने का जगह होगा तो देखे यह जो गुफा का एक्जिट गेट है आप यहां से निकल सकते हैं और यह देखे कि इतने सुन्दर गुफा बनाई गई है माथा के जर्शन के लिए अगर वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक कीजेगा चैनल पे नए हैं या पहली बार हैं तो सब्सक्राइब भी कीजेगा हम इसी तरह और दुर्गा पूजा के पंडालों को आपको उमाते रहेंगे इस वीडियो में इतना ही हमें दीजयाजा धन्यवाद हरार महा दे जयाए माता दे